प्रिय साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ank coaching classes में। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में वार्षिक परीक्षा 2021, जी हाँ दोस्तों आप सही देख रहे हैं, वार्षिक परीक्षा 2021 कक्षा नौवीं विषय हिंदी। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में आपको 28 क्वेश्चन आएगा आपके वार्षिक पेपर में। सभी विषय का पेपर मेरे पास उपलब्ध है। दोस्तों मैं सभी विषय का आंसर शीट सही एवं सटीक उत्तर आपको दूंगा, ताकि ये वार्षिक परीक्षा जो आपको घर में कॉपी लिखना है तो इससे आपको पूरे नंबर यानी 100 में से 100 नंबर पूरे नंबर मिल सके, आपको सही एवं सटीक उत्तर लिखना है। तो दोस्तों आपके प्रश्न पत्र हिंदी में पहला है रिक्त स्थान, देख लीजिए। मैं उत्तर उत्तर आपको बताऊंगा, प्रश्न पत्र आपको मिल जाएगा। दोस्तों मेरे पास सभी सब्जेक्ट का प्रश्न पत्र है, देखिए मैं सबका उत्तर लेकर आया हूं। तो पहला नंबर देख लीजिए साहब, दूसरा नंबर आई, तीसरा नंबर वाचाल, चौथा नंबर खंडकाव्य, पांचवा नंबर काश्मीरी। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि नेक्स्ट विषय का जैसे ही मैं आंसर शीट अपलोड करूं तो सीधा आप तक पहुंच सके। अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं दोस्तों, आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लाइक ज़रूर कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए इसी तरह मैं दूसरा दिखाता हूँ। दूसरा नंबर है दोस्तों, ये रहा दूसरा नंबर। पहले का दूसरे नंबर में है सही विकल्प। तो दोस्तों सही विकल्प में चार विकल्प रहते हैं, उसमें से एक सही रहता है, जो कि सही रहता है उसको आपको लिखना है। तो मैं लिख दिया हूँ यहाँ पे, देख लीजिए, स्वर्ग चली गई थी, दूसरा है बीजक, तीसरा है अनपढ़, चौथा है अलंकार, पांचवा इस काले संकट सागर पर मरने हेतु। तो दोस्तों इसी तरह तीसरा क्वेश्चन भी देख लीजिए। तीसरा क्वेश्चन है आपका ये। तो तीसरा क्वेश्चन एक वाक्य में उत्तर लिखना है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि एक वाक्य यानी एक शब्द में उत्तर लिखना है। पहले नंबर का आंसर है आधुनिक काल से, दूसरा है श्रृंगार रस का स्थायी भाव भाववृत्ति, और तीसरा हो जाएगा हथकड़िया, चौथा हो जाएगा एक अंक होता है, पांचवा हो जाएगा मुद्रण मुद्रण कला का अभाव था। तो दोस्तों ankcoachingclasses को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। नौवीं से लेकर बारहवीं तक, बारहवीं तक के जितने भी आपका प्री बोर्ड और नौवीं ग्यारहवीं का वार्षिक पेपर है, सभी के आंसर शीट इस चैनल पे अपलोड हो जाएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए तीसरा क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, ये रहा दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन, सही जोड़ी बनाना है। तो कमल का हो जाएगा पंकज, माटी वाली का हो जाएगा कहानी है, और ये हो जाएगा गोस्वामी तुलसीदास जी की रचना है रामचरित मानस, और ग्राम का हो जाएगा गांव छंद। दोस्तों मैं आपको बता दूं ये गांव का ग्राम का गांव हो जाएगा और जो चौपाई है इसमें हो जाएगा छंद। तो ये उत्तर क्रमांक आप चार दे रहे हैं, प्रश्न क्रमांक चार का उत्तर है। तो सही जोड़ी था, सही जोड़ी सबके सामने मैं लिख दिया हूँ। चलिए अगला क्वेश्चन पांचवा भी देख लीजिए। दोस्तों पांचवा सत्य सत्य है, पहला नंबर सत्य हो जाएगा, दूसरा असत्य हो जाएगा, तीसरा भी असत्य, चौथा भी सत्य और पांचवा असत्य। दोस्तों अभी चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि नौवीं से बारहवीं तक सभी विषय के आंसर शीट अपलोड कर दिए जाएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। चलिए अगला क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, छठवां नंबर, इसमें से तत्सम लिखना था और तद्भव। तो दोस्तों दोस्तों देख लीजिए, तत्सम स्वप्न हस्त और तद्भव मछली सांग। और फिर इसी तरह प्रश्न क्रमांक सात का उत्तर देख लीजिए, यहाँ पे संधि विच्छेद करना था।
तथा प्लस एप का हो जाएगा तथैव और सु प्लस आगत का हो जाएगा स्वागतम दो, स्वागत दोस्तों। तो इसी तरह मैं आपको सातवां क्वेश्चन, इसी तरह अगला क्वेश्चन बता रहा हूँ, आठवां नंबर देख लीजिए, आठवां नंबर ये रहा दोस्तों आठवां क्वेश्चन। प्रश्न क्रमांक आठ का उत्तर, रस के चार अंग होते हैं, रस का इसमें अंग पूछा था। दोस्तों मैं प्रश्न भी आपको बताऊंगा ताकि आपको कंफ्यूज ना हो, कोई भी डाउट ना हो। आप पहले क्वेश्चन अच्छे से मिला लीजिएगा, इसके बाद आंसर लिखिएगा। तो देख लीजिए, रस के चार अंग होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव आपको लिखना था। नौवां नंबर था मानसरोवर से कवि का क्या आशय है। तो दोस्तों इसमें आप उत्तर लिखेंगे, आपको सही और सटीक उत्तर लिखना ताकि पूरे नंबर मिल सके। तो मानसरोवर से कवि का आशय है मन रूपी पवित्र सरोवर से है, जिससे मनुष्य के मन में स्वच्छ विचार रूपी जल से भरा है। तो ये आपको उत्तर लिखना है, उत्तर क्रमांक नौ का। इसी तरह दसवां देख लीजिए दोस्तों, ये रहा आपका दसवां क्वेश्चन। तो दसवां क्वेश्चन है, ज्ञान की आंधी मनुष्य के जीवन पर क्या प्रभाव डालती है। तो आपको लिखना है, ज्ञान की आंधी से मनुष्य की भावना की समाप्ति हो गई है और उनका शरीर अत्यंत निर्मल हो गया है। ये उत्तर है। आपको सही एवं सटीक उत्तर लिखना क्योंकि ये वार्षिक पेपर है, आपको पूरा नंबर मिल सके। तो इसी तरह ग्यारहवां देख लीजिए, ये रहा दोस्तों ग्यारहवां, रस रस खान ब्रज में क्यों जन्म लेना चाहते हैं। तो आपको उत्तर लिखना है, कवि रस खान बार बार ब्रज भूमि में इसलिए जन्म लेना चाहते हैं कि वे कृष्ण के अत्यंत भक्ति में लीन हो जाएं। कृष्ण ने ब्रज भूमि में तरह तरह की लीलाएं की थी जिनकी यादें अब भी वहाँ है। तो दोस्तों इस तरह आपको लिखना है, वेरी महत्वपूर्ण आपको आंसर इस तरह लिखना है ताकि आपको पूरे नंबर मिल सकें। तो देख लीजिए इस तरह ग्यारह नंबर क्वेश्चन हो गया। आपसे अट्ठाईस क्वेश्चन पूछे जाएंगे हिंदी में। मेरे पास सभी सब्जेक्ट का पेपर है, आप इनको अच्छे से लिख लीजिए। और मैं ये भी बता दूं वार्षिक पेपर है, राइटिंग से आपको लिखना है ताकि पूरा नंबर मिल सके। तो अगला क्वेश्चन देख लीजिए, बारहवां नंबर। दोस्तों ये रहा बारहवां नंबर, कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है। तो यहाँ पे लिखना है, कवि को कोयल से ईर्ष्या इस बात पर हो रही है कि कोयल हरे भरे ब्रज की डाल पर रहती है, उसके उड़ने फिरने के लिए संपूर्ण आसमान है। कवि एक कोरी छोटी सी दस फुट लंबी चौड़ी काल कोठरी में कैदी जीवन व्यतीत कर रहा है, इसलिए कवि को कोयल से ईर्ष्या हो रही है। तो दोस्तों बारहवां नंबर है। मैं आपको बता दूं कि इसमें दो दो प्रश्न दिए रहते हैं, एक अथवा में रहता है और एक मेन क्वेश्चन में रहता है, तो किसी एक को करना है, या तो अथवा वाले को कर लीजिए या तो मेन क्वेश्चन को। तो इसीलिए मैं क्वेश्चन लिख दिया हूँ ताकि आपको किसी भी प्रकार से दिक्कत ना हो। तो आप ankcoachingclasses को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें दोस्तों। आपका एक लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है और एक प्रेरणा देता है कि आप तक हम आपको हर एक सुविधा पहुँचाएँ। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, तेरहवां नंबर। तो दोस्तों ये रहा आपका तेरहवां नंबर, अपने अपने शहर में बच्चों को कभी कहाँ काम करते देखा है, यानी अपने अपने शहर में, यानी अपने शहर में बच्चों को काम करते कहाँ कहाँ देखा है। तो मैंने अपने शहर में, कभी लिखते हैं कि मैंने अपने शहर में बच्चों को चाय की दुकान पर, ढाबे पर, होटलों पर, सब्जियों पर और ठेले में काम करते हुए देखा। ये तेरह नंबर हो गया। तो इसी तरह आपको चौदह नंबर लिखना है दोस्तों। तो चौदह नंबर ये देख लीजिए, कहानी के प्रमुख तत्वों के नाम लिखे तो प्रमुख तत्वों के नाम, कहानी के प्रमुख तत्व देख लीजिए, कथानक, चरित्र चित्रण, कथोपकथन, वातावरण, भाषा शैली, उद्देश्य, ये हो गया। तो दोस्तों इसका पांचवा नंबर भी देख लीजिए, ये रहा आपका पांचवा नंबर। पांचवा नंबर है, गया ने बैलों को सरासत यानी कि सरासत के लिए क्या सज़ा दी थी? तो गया ने बैलों को सरासत के लिए बहुत मारा, उन्हें खाने के लिए चारा भी नहीं दिया और सूखा भूसा खाने के लिए दिया। यानी कि आप देख लीजिए पाँच पंद्रहवा नंबर क्वेश्चन है। इसी तरह सोलहवां नंबर, लोगों लोग फोटो खिंचवाने के लिए क्या क्या उधार मांग लेते हैं और क्यों? तो लोग फोटो खिंचवाने के लिए जूते, कोट, मोटर के साथ साथ बीवी भी मांग लेते हैं। ये आपका उत्तर हो गया सोलहवां नंबर। तो इसी तरह अगला क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों, ये रहा है आपका सत्रह नंबर। सत्रह नंबर में लिखना नीचे दिए गए जीव जंतु की विशेषताएं लिखिए। तो पहला हो गया बकरी, जो जीव जंतु दिए हैं उनकी विशेषताएं लिखना है। बकरी बकरी दूध देती है, इसका दूध पौष्टिक होता है। और हिरण का देख लीजिए, हिरण सुंदर जानवर है, उसकी नाभि में कस्तूरी रहती है। हाथी देख लीजिए, हाथी बलशाली होता है, बच्चों को अपने पीठ पर बैठाकर सैर कराता है। और मोर देख लीजिए, यह भारत का राष्ट्रीय पक्षी है, बरसात के समय खुश होकर नृत्य करता है। तो दोस्तों आपका सत्रह क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिया हूँ। तो आगे का क्वेश्चन अगर आपको चाहिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो बड़ा हो रहा है इसलिए मैं आगे का क्वेश्चन जल्द ही नेक्स्ट पार्ट में अपलोड करूंगा। तो आप चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नौवीं से बारहवीं तक के सभी विषय के आंसर शीट इस चैनल में जल्द ही अपलोड कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे का पार्ट मैं लेकर आऊँगा। जल्द ही मिलेंगे। जय।